बॉलिवुड की हर खबर के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन और जुड़े रहेए वाटसअब बॉलिवुड के साथ हेलो एब्रिवान वेलकम टू वाटसअब बॉलिवुड इंडियन शोबिज इंडस्ट्री के साथ साथ फैंस सुबह इस खबर के साथ उठते हैं कि सिधार शुकला अब नहीं रहे दो सितंबर दो हजार एकिस की सुबह उनके कलीग्स और फ्रेंस ने सिधार शुकला की मौत पर बहुत ही गहरा शोग जताया है सभी नई ट्विटर पर सिधार के लिए श्रद्धांचली अर्पित की है वहीं कई सितारे ऐसे भी हैं जो अभी तक शुक में है सिधार शुकला की उम्र 40 साल थी अक्टर मुंबई के कूपर हॉस्पिटल में मैसिव हार्ट अटेक के चलते इस दुनिया को अलविदा कहे गए एक तरफ जहां सिधार के बारे में इस तरह की खबरे आ रही है वहीं फैंस ये जानना चाहते हैं कि आखे शेहनाज गिल की क्या हालत है बता दे सिधार्ट की रूमर्ड गर्फरेंड और अक्ट्रस शेहनाज गिल फिलहाल ठीक नहीं है जब से इस तरह की खबरे आनी शुरू हुई है शेहनाज गिल के पापा संतोक सिंग सुख ने स्पॉर्ट बोई यी को दिये इंटरव्यू में बताया है कि मैं फिलहाल इस समय बात करने के कंडिशन में नहीं हूँ जो भी हुआ है मैं इस बात पर विश्वास नहीं कर पा रहा हूँ जब उनसे ये पूछा गया कि शेहनास क्या कर रही हैं कैसी हैं तो इस पर शेहनास के पिता ने कहा मैंने उससे बात की वो अच्छी नहीं है मेरा बेटा शेहबास मुंबई जाने के लिए यहां से निकल चुका है उसके बाद मैं भी वहां जाऊंगा आपको बता दे ABP Live से बात करते हुए आजिम रियास की भाई उमर ने इस बात को रिवील किया था कि जैसे ही ये खबर पता चली आसिम तुरंट कूपर हॉस्पिटल में सिधार शुकला की फैमिली से मिलने पहुँचे हुए थे सिधार आसिम के लिए एक बड़े भाई की तरह थे उमर ने इस खबर पर अपना शौक और डिस बिलीफ भी जताया साथी साथ उन्होंने बताया कि सिधार शुकला को वो बहुत ही अड्मायर करते थे और सिधार अब इस दुनिया में नहीं है इस बात पर बिलीफ कर पाना उनके लिए काफी मुश्किल है उमर ने आगे बताया कि बिग बॉस जब खत्म हुआ तो आसिम के साथ वो सिधार शुकला से एक पार्टी में मिले थे जहां पर वो रियास ब्रदर के साथ काफी अच्छे से पेश आए साथी साथ सिधार ने आसिम से जो कुछ भी बिग बॉस के घर में हुआ उन सब चीजों के लिए माफी भी मांगी थी आपको बता दें शेहनाज गिल और सिधार शुकला की जोड़ी फैंस को काफी ज़ादा पसंद है फैंस उन दोनों को सिधनाज नाम से बुलाते हैं सिधार के जाने के बाद सिधनाज की अब ये जोड़ी तूट गई है फैंस ये जानना चाहते थे कि सिधार के जाने के बाद शेहनाज गिल किस हाल में है और इस खबर में हमने आपको यही बताया ऐसे ही और अपडेट्स के लिए देखते हैं ये What's Up Bollywood